तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ one U I four point update होने के बाद जो Samsung की जो गैलरी ऐप है उसके अंदर कमाल के नए फीचर्स ऐड किए गए हैं। दोस्तों ये नए फीचर क्या हैं, कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज करना है, तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ one U I four point update होने के बाद Samsung की गैलरी में जो नए फीचर ऐड ऑन हुए हैं तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों होता क्या है, हम कुछ फोटोज को नॉर्मल मोड में खींच लेते हैं और कुछ को हम पोर्ट्रेट मोड पे खींच लेते हैं। अगर हम चाहते हैं कि जो हमने नॉर्मल फोटो खींची हम उसको अगर पोर्ट्रेट मोड पे करना चाहे तो वो बहुत मुश्किल होती थी। अब यहाँ पर Samsung ने one U I four point update के बाद ये ऑप्शन बहुत ही ईजिली कर लिया है। जैसे कि आप देखेंगे मैंने फोटो खींची है विदाउट पोर्ट्रेट मोड और अब मुझे इसमें पोर्ट्रेट मोड का इफेक्ट लगाना है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आप यहाँ पर एक ऑप्शन दे दिएगा, यहाँ थ्री डॉट्स पे जाएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एड पोर्ट्रेट मोड, आपको दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस एड पोर्ट्रेट मोड पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे वो आपके फेस को वहां पर डिटेक्ट करेगा और वहां पर आपका ब्लर लगा देगा। आप देखेंगे यहाँ ब्लर लगा दिया है, आपको जैसा भी ब्लर चाहिए आपको उसको सेट कर लेना है और चाहे तो आप इसी पे अप्लाई कर लीजिए और चाहे तो आप यहाँ पर थ्री डॉट्स पे क्लिक करके सेव एज कॉपी भी इसको सेव कर सकते हैं। तो आप देखेंगे ये मेरी नॉर्मल फोटो हो गई और मैंने इसी को पोर्ट्रेट मोड पे यहाँ पर सेव कर लिया और ऊपर आपको वहां पर भी दिख जाएगा कि ये भैया ये फोटो आपने पोर्ट्रेट में वहां पर सेव कर ली है। तो ये फीचर तो बहुत ही कमाल का लगा मुझे। उसके बाद दोस्तों दूसरा फीचर जो बताने वाला हूं, अगर आप कोई फोटो को पोर्ट्रेट मोड पे खींचते हैं तो पहले वहां पर आपको बहुत सारे इफेक्ट्स नहीं देखने को मिलते थे, कुछ ही इफेक्ट्स मिलते थे। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे इफेक्ट्स डाल सकते हैं। जैसे कि ये मैंने फोटो खींची है पोर्ट्रेट मोड में, यहाँ पर आपको नीचे मिलेगा चेंज बैकग्राउंड इफेक्ट्स का, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप चेंज बैकग्राउंड इफेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे ये नीचे दिए गए हैं blur, studio blur, high key mono, low key mono, back down, ये इतने सारे यहाँ पर इफेक्ट्स दिए गए। आपको जो भी इफेक्ट्स लगे आपको उसको देख लेना है और आप चाहें तो उसकी यहाँ पर लेंथ को बढ़ा सकते हैं। और इसमें एक कमाल का ऑप्शन दिया गया है, जैसे कि मैंने यहाँ पर आप देखिए स्टूडियो में आ गया हूँ, यहाँ पर आपको एक अलग से लाइटिंग का ऑप्शन दे दिया गया, आपको दिख रहा होगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो अब आप डिसाइड कर सकते हैं आपके फेस पे कैसी लाइटिंग आए। अब मैंने यहाँ पर इस पर क्लिक करा और इसकी लाइटिंग यहाँ से बढ़ा दी, तो आप देखेंगे मेरे फेस पे लाइटिंग आ गई। और अगर मैं अब चाहता हूँ कि इधर से राइट हैंड साइड से इस पर फोकस आए, जैसे कि मैं यहाँ पर आया और मैंने यहाँ क्लिक करा तो आप देखेंगे यहाँ से लाइटिंग इधर आ गई है। और अगर मैं वापस पे जाऊं और इधर कर दूंगा तो फेस पे लाइटिंग आ गई। आप देखेंगे मैं इधर करूंगा तो वो चली जाएगी, इधर करूंगा तो आ जाएगी, मतलब कि आप फेस पे लाइटिंग को भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये फीचर तो बहुत ही कमाल का लगा। और यहाँ पर आपको बहुत जगह इसको चेंज कर सकते हैं, लाइक अभी इधर आ गया हूँ तो आप इधर भी अपनी लाइटिंग को अपने हिसाब से यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। आपको जहाँ पर लाइटिंग चाहिए आप उसके हिसाब से उसको मूव करके उसको वहां पर सेट ऑन कर सकते हैं। तो ये फीचर तो मुझे बहुत काम का लगा है दोस्तों। हम चाहते हैं अपनी फोटोज को अच्छा बनाना, तो आप इस फीचर का यूज करके उसको और काफी अच्छा हद तक उसको बना सकते हैं, कोई भी without third party app download करे। तो ये फीचर तो मुझे बहुत शानदार लगा, आपको भी ये फीचर अच्छा लगा हो दोस्तों उम्मीद है। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें और हो सके तो मेरी वीडियो को like करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों, यही नए फीचर्स है Samsung Gallery में, तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है इसमें वीडियो कुछ कमी है डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप वो डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। तो सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना बोलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।